हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? मैं मुकेश, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। एक देखिए न्यूज आ रही है दोस्तों कि इस नई शिक्षा नीति को मंजूरी मिल गई है दोस्तों। कैबिनेट के द्वारा, मोदी कैबिनेट के द्वारा नई शिक्षा नीति को मंजूरी मिल गई है। और इसके द्वारा आज एक और बदलाव किया गया है कि HRD Ministry मतलब मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल दिया गया है। अब क्या होगा, शिक्षा मंत्रालय इसका नाम कर दिया गया है। तो ये आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि HRD का नाम बदल के शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। इसमें देखिए और क्या-क्या आया है दोस्तों आज का न्यूज, तो चलिए देखते हैं। आप लोग पूरा देखिए, शुरू से अंत तक देखिए, है ना। काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज है क्योंकि ये 34 साल जो पुराना हमारा शिक्षा था, नई जो शिक्षा नीति था, उसे समाप्त करके नई शिक्षा नीति लाई गई है। तो यहाँ बताया जा रहा है आपको कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय M.H.R.D का नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया है, शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। अब इसकी घोषणा कब हुई, तो 29 जुलाई यानी आज बुधवार को इसकी घोषणा कर दी गई। और जो यह फैसला है मोदी कैबिनेट की बैठक में लिया गया और वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में हुई इस बैठक में नई शिक्षा नीति को मंजूरी दी गई है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो 34 साल यानी 1986 की अभी जो वर्तमान में शिक्षा नीति था वो 1986 में जो शिक्षा नीति बना था उसके अनुसार चल रहा था, उसको समाप्त करके नई शिक्षा नीति को मंजूरी दे दी गई है दोस्तों। फिलहाल जो मानव संसाधन विकास मंत्री हैं वो कौन है, माँ रमेश पोखरियाल निशंक, है ना। देखिए आगे आपको न्यूज है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय M.H.R.D ने प्रस्ताव दिया था कि मंत्रालय का मौजूदा नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया जाए। अब इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया है, शिक्षा मंत्रालय। इस प्रस्ताव पर मोदी कैबिनेट ने बुधवार यानी 29 जुलाई को मुहर लगा दी है, मतलब अब इसका नाम बदल गया है। मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारी ने बताया, नीति के मौजूदे सॉरी नीति के मसौदे को मंजूरी मिल गई है। इसके मसौदे को मंजूरी क्या मिल गई है। मंत्रालय का पुनः नामकरण शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय को नाम बदल के क्या कर दिया गया है, शिक्षा मंत्रालय। काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज है आप सभी के लिए। आगे इसमें बताया गया है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के पूर्व अध्यक्ष जो थे वो कस्तूरी रंगन थे और इनकी अध्यक्षता वाली समिति ने ही पिछले वर्ष मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को नई शिक्षा नीति का मसौदा सौंपा था। तो कौन सौंपा था, कस्तूरी रंगन, जो इसरो के पूर्व अध्यक्ष थे और इस दौरान ही निशंक ने मंत्रालय का कार्यभार संभाला था और नई शिक्षा नीति के मसौदे को विभिन्न पत्र पक्षकारों की राय के लिए सार्वजनिक किया था और मंत्रालय को इस पर दो लाख से अधिक सुझाव प्राप्त हुए थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आप सभी के लिए नई शिक्षा नीति जो आ गई है। नई शिक्षा नीति में क्या प्रावधान होगा, ये जैसे ही लागू होगा आप सभी को बताया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। आगे यहाँ बताया जा रहा है कि नई शिक्षा नीति को मिली मंजूरी, जाने क्या होंगे इसके फायदे। इसके फायदे क्या होंगे? तो नई शिक्षा नीति को भी मंजूरी मिलने के बाद अब पूरे उच्च शिक्षा क्षेत्र के लिए एक ही रेगुलेटरी बॉडी होगी। दोस्तों, सरकार का कहना है कि इससे शिक्षा में व्यवस्थ शिक्षा क्षेत्र में व्यवस्था अव्यवस्था को खत्म किया जा सकता है, है ना। अव्यवस्था को अब खत्म किया जा सकता है नई शिक्षा नीति के द्वारा। साल का बजट जो बीस इक्कीस का जो बजट होगा उसमें वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने नई शिक्षा नीति का ऐलान किया था। ठीक है, आगे आपको बताया जा रहा है इसमें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट पेश करते हुए क्या कहा था कि केंद्र सरकार शीघ्र ही नई शिक्षा लेकर आएगी और वो आपको कैबिनेट से मंजूरी मिल गई है। सीतारमन ने बीस इक्कीस का बजट पेश करते हुए कहा था कि अगले वित्त वर्ष में निन्यानवे हज़ार तीन सौ करोड़ रुपये शिक्षा के लिए और कौशल विकास के लिए तीन हज़ार करोड़ रुपये आवंटित किए जाएंगे। तो ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छा न्यूज़ है। आगे इसमें बताया गया था कि शिक्षा मंत्रालय ने उच्च शिक्षा के लिए एक ही regulatory body national higher education regulatory authority या higher education commission of India तय किया है, है ना, तय किया गया है। वर्तमान जो शिक्षा नीति था दोस्तों ये 1986 में तैयार की गई थी, जहां मैंने आपको बताया, और इसे उन्नीस सौ बानवे में क्या किया गया था, संशोधन किया गया था। और नई शिक्षा नीति जो है 2014 में, जो इसका विषय है 2014 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने चुनावी घोषणा में इसे पत्र में शामिल किया था और अभी नई शिक्षा नीति को मंजूरी मिल गई है। और मसौदा तैयार करने वाले विशेषज्ञों ने पूर्व कैबिनेट सचिव टी एस आर सुब्रमण्यम के नेतृत्व टी एस आर सुब्रमण्यम के नेतृत्व वाली समिति द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट पर भी विचार किया। इस समिति का गठन मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने तब किया था जब मंत्रालय का जिम्मा स्मृति ईरानी के पास था। तो ये था दोस्त आज का ब्रेकिंग न्यूज़ जो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था, शेयर करना काफ़ी ज़रूरी था। आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों, आप लोग तैयारी करते रहें, आप सभी को तैयारी कराया जा रहा है S TET, C TET, K V S, तो आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहें। किसी प्रकार का और क्वेरी आपको करना हो तो आप लोग मैसेज करें कमेंट बॉक्स में, और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। जय हिंद दोस्तों, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।